तो हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Snapseed के बारे में। Snapseed एक एडवांस photo editing software है, I mean app software है, जो कि काफ़ी ज़्यादा यूज किया जाता है जो भी प्रोफेशनल फ़ोटो एडिटर्स हैं उनके द्वारा। और इसमें बहुत ढेर सारे फीचर्स हैं, काफ़ी अच्छे अच्छे प्रीसेट्स हैं, लाइक लट्स भी आप सब बोल सकते हैं। इसमें बहुत ढेर सारे फीचर्स दिए गए हैं जो कि आप अगर यूज़ करेंगे तो आपका जो फ़ोटो है वो बहुत ही स्टैंड आउट करेगा अदर ऐप्स के कंपैरिजन में। और इसमें कुछ ऐसे फीचर हैं जो कि किसी भी ऐप्स में नहीं आते, कुछ यूनिक फीचर है, वो भी मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। ये वीडियो मैंने थोड़ा सा आराम से <laughs> लाइक काफ़ी धीरे बनाया है ताकि जो बिगनर्स हैं वो भी देख पाएँ और इस लेक्चर को। तो अगर आप चाहें तो इस वीडियो को वन पॉइंट फाइव एक्स पे स्विच करके देख सकते हैं और इस वीडियो का एंजॉय ले सकते हैं। और अगर आप photo editing के बारे में थोड़ा बहुत पहले से जानते हैं तो आप वन पॉइंट फाइव एक्स पे स्विच करके अगर देखेंगे तो आप ये वीडियो ओनली ट्वेंटी मिनट्स में कंप्लीट कर देंगे। तो चलिए चलते हैं अभी स्क्रीन पे और देखते हैं कि चीज़ें कैसे एडिट होती हैं या फिर क्या कैसे होता है।
तो अभी हम आ चुके हैं Snapseed के होम स्क्रीन पे। कुछ इस तरीके का Snapseed का होम स्क्रीन आपको दिखेगा। यहाँ पे प्लस आइकन आप लोगों को दिख रहा होगा। यहाँ पे लिखा है tap anywhere to open a photo. तो यहाँ पे आप टैप कर सकते हैं प्लस के आइकन पे किसी भी फ़ोटो को ओपन करने के लिए जो भी आप एडिट करना चाहते हैं। तो हम अभी यहाँ पे टैप करते हैं और कोई एक फ़ाइल सेलेक्ट करते हैं जिसे हम एडिट करना चाहते हैं। मैंने यहाँ पे टैप किया, यहाँ पे मैं इस, आ, कोई भी फ़ाइल सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे मैंने इस फ़ोटो को सिलेक्ट किया है और आप सब देख सकते हैं यहाँ पे पहले से ही कुछ प्रीसेट्स है। प्रीसेट जिसे नहीं पता मैं बता दूँ, प्रीसेट वो होता है जैसे हम किसी भी फ़ोटो में कलर ग्रेडिंग करते हैं, यानी कि सैचुरेशन या फिर किसी भी प्रकार का कलर ग्रेड करते हैं, यानी कि कलर को बूस्ट करते हैं या फिर कलर को करेक्ट करते हैं। तो इस प्रोसेस को हम मैनुअली बार बार ना करके किसी एक प्रीसेट यानी पहले से ही सेट किया हुआ कलर प्रोफाइल हम लेके अपने फ़ोटो पे ऐड करना है डायरेक्टली, तो उसे हम प्रीसेट बोलते हैं। तो यहाँ पे कई सारे प्रीसेट्स हैं, आप सब देख सकते हैं, जैसे कि स्मूथ प्रीसेट करके है यहाँ पे, ये अच्छा लग रहा है, इसमें कॉन्ट्रास्ट ज़्यादा है। यहाँ पे एक ये है, इसमें ग्लो है, तो आप सब देख सकते हैं जो आपको सही ज़्यादा लगे। अभी तो कुछ एडिटिंग नहीं करते इस पर, तो हम यहाँ पे कट कर देते हैं। अगर आप चाहें तो यहाँ से कर सकते हैं। ये वाला जो आइकन है यहाँ पे ब्लू कलर का है राइट कॉर्नर में, इसे आप टैप करेंगे तो चले जाएगा। अगर आप फिर से टैप करेंगे तो आ जाएगा, यहाँ पे देख सकते हैं। तो ये चीज़ है। और यहाँ पे एक चीज़ ये है कि ये जो आप आइकन देख रहे होंगे यहाँ पे, ये वाला, ये एडिट स्लैक कर स्टैक करके ऑप्शन है। इस पर क्लिक करने से अगर हम कोई भी एडिट कर चुके हैं और हम एक स्टेप बैक जाना चाहते हैं, यानी कि लेट से हम ब्रश लेके यहाँ यहाँ पे कुछ आ, कुछ भी कर कर दिए यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग। यहाँ पे फिर हम यहाँ पे ये सही के ऑप्शन पे टिक कर दिए तो फिर हम यहाँ से अनडू कर सकते हैं इस तरीके से। यहाँ पे ये देख सकते हैं यहाँ पे अब गायब हो चुका। हमने यहाँ पे ब्रश चलाया था तो वाइट हो गया था, लेकिन यहाँ से अब वो चीज़ गायब हो चुका है। तो ये अनडू और रीडू करने के लिए यहाँ पे ये तीन ऑप्शन है। यहाँ पे आप सेटिंग्स कुछ भी डार्क थीम में अगर आपको चाहिए तो आप डार्क थीम में कर सकते हैं, अगर आपको वाइट में चाहिए तो वाइट में भी कर सकते हैं। और भी आप यहाँ पे क्वालिटी वगैरह भी बढ़ा सकते हैं। तो maximum ninety five percent quality है, सॉरी यहाँ पे हंड्रेड परसेंट क्वालिटी है, तो हम हंड्रेड परसेंट पे सेट कर देते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे यही ऑप्शन है और ज़्यादा कुछ इसमें है नहीं। इसमें यहाँ पे थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन है फ़ोटोज़ का कि फ़ोटोज़ कब लिया गया था और कितने मेगापिक्सल और कितने एम बी का है। तो इस तरीके से हम यहाँ पे ये भी देख सकते हैं कि कोई भी फ़ोटो कितने एम बी का है या फिर उसका जो इन्फॉर्मेशन है वो सारी चीज़ें हम एडिटिंग के दौरान ही देख सकते हैं। तो अब हम मेन टूल पे चलते हैं, जो ये ये है एडिट टूल, जो यहाँ पे बीच में बना हुआ है, ये देख सकते हैं आप लोग यहाँ पे। ये है एडिट टूल। इसके अंदर ही ढेर सारे टूल मिलते हैं जिनके लिए Snapseed जाना जाता है। और यहाँ पे आप लोग नीचे एक देख रहे होंगे, यहाँ पे ये इंपोर्ट करने का, सॉरी एक्सपोर्ट करने का, इमेज फुल्ली तरीके से आप एडिट कर चुके हैं तो आप यहाँ से एक्सपोर्ट भी कर सकते हैं। तो ये एक्सपोर्ट करने के लिए काफ़ी अच्छा एक अलग से पैनल दिया है। तो अभी जो मेन पार्ट है Snapseed जिसके लिए जाना जाता है, इसके टूल्स के लिए ढेर सारे, तो अभी हम उन सबको एक्सप्लोर करने वाले हैं। यहाँ पे आप सब देख सकते हैं पेंसिल का आइकन बना हुआ है ये वाला, तो हम इस पर क्लिक करते हैं। इसमें कई सारे ऑप्शन हैं। तो सबसे पहले जो पहला ऑप्शन है color grading का, हाँ, उसको एक्सप्लोर करते हैं और देखते हैं कि उसके अंदर क्या क्या चीज़ें, क्या क्या फीचर्स और दिए गए हैं। तो यहाँ पे टैप करते हैं। एक्चुअली ये वाला जो पूरा यहाँ पे देख सकते हैं, ये ट्यून इमेज, ये और ये जो डिटेल और ये जो कर्व, वाइट बैलेंस, ये चारों चीज़ें color grading के लिए ही हैं। तो मैं चारों को अच्छे से समझेंगे। पहले हम आते हैं ट्यून इमेज पे क्लिक करके, डैश करके यहाँ पे नीचे बार बने हुए हैं, हम इस पर क्लिक करेंगे तो आप सब देख सकते हैं यहाँ पे कई सारे ऑप्शन आ गए। पहले तो ब्राइटनेस, यानी कि किसी इमेज में अगर ब्राइटनेस ज़्यादा है तो यहाँ पे कम और ज़्यादा कर सकते हैं, और कॉन्ट्रास्ट भी बढ़ा घटा सकते हैं यहाँ पे जल्दी से। और सैचुरेशन, यानी किसी भी इमेज का अगर कलर उसमें डल हो तो उसके हम कलर भी बढ़ा सकते हैं। यहाँ से देख देख सकते हैं आप लोग, यहाँ से कलर काफ़ी प्यारा लग, लग रहा है। हालांकि ये बहुत ज़्यादा हो गया बट ठीक है, इतना था इतना हो गया। और भी यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस हैं, जैसे कि ये ऑप्शन है शैडो का, ये शैडो बहुत ज़्यादा डार्क लग रहा है अगर आपको, यहाँ से हम कम और ज़्यादा कर सकते हैं अच्छी तरीके से। और यहाँ पे इसका टेम्परेचर अगर हम घटाना चाहें नेट से तो हम टेम्परेचर भी घटा सकते हैं, बढ़ाना चाहें तो यहाँ पे टेम्परेचर भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। इसके अंदर ऐसे ही कई सारे फीचर्स हैं जो कि बहुत प्यारे हैं। और ये हाईलाइट का है, अगर कोई भी पार्ट बहुत ज़्यादा हाईलाइट है, वहाँ पे डिटेल्स मिसिंग है, जैसे यहाँ पे आप ये स्काई देख सकते हैं, इस यहाँ पे हाईलाइट थोड़ा सा ज़्यादा है तो यहाँ पे हाईलाइट कम करेंगे। यहाँ पे देखते हैं आप वायर्स वगैरह क्लियरली देख सकते हैं। तो अभी हमने ये ट्यून इमेज वाला देख लिया। अब हम देखते हैं डिटेल क्या है। ये जो डिटेल इसमें दिया गया है इसमें हम क्लिक करते हैं और अभी हम एक्सप्लोर करने वाले हैं डिटेल्स जो टूल है उसको। यहाँ पे हम बाद पे अगेन क्लिक करते हैं ऑप्शंस पे। अभी स्ट्रक्चर का ऑप्शन है, तो स्ट्रक्चर ये है कि अगर हम स्ट्रक्चर को बढ़ाएंगे तो कोई भी जो डिटेल है, लाइक यहाँ पे आप वाटर जो ड्रॉप है आप सब देख सकते हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा डिटेल आ गया है। यहाँ पे मैं जूम करके आपको दिखा रहा हूँ, तो देख सकते हैं हम लोग इसमें काफ़ी ज़्यादा डिटेल आ जा रहा है। यहाँ पे बढ़ाने पे और घटाने पे एकदम प्लेन हो जा रही है इमेज। तो आप जैसा रखना चाहें उसके अकॉर्डिंगली इमेज को रख सकते हैं। काफ़ी अच्छा टूल है। यहाँ पे आप शार्पनेस बढ़ा सकते हैं किसी इमेज का। और यहाँ पे ये जो कॉर्नर में दिया है लेफ्ट कॉर्नर में, ये यहाँ से हम नेविगेट कर सकते हैं। यहाँ से आप जो ब्लू कलर का ये रेक्टेंगल है इस पर क्लिक करके कहीं से भी हम नेविगेट कर सकते हैं इस तरीके से। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। अगर कोई भी इमेज है आपके पास जो ब्लरी है, काफ़ी डिटेल नहीं है, तो यहाँ से आप डिटेल भी इंक्रीज़ कर सकते हैं। तो अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट फीचर पे। डिटेल हो गया और ट्यून इमेज, ये दोनों हो चुके हैं हम। अभी हम चलते हैं कर्व्स पे। तो हम क्लिक करेंगे कर्व्स। ये एक्चुअली कॉन्ट्रास्ट के लिए सबसे ज़्यादा यूज होता है। यहाँ पे एक आई बनी होगी, आप आप देख देख पा रहे होंगे। अगर हम आई को ऑफ कर देते हैं तो यहाँ से जो कर्व का ग्राफ है वो चला गया। अभी हम आई को ऑन कर देते हैं तो यहाँ पे जो ग्राफ है वो आ चुका है। पहला है रेड, दूसरा है ग्रीन और तीसरा है ब्लू। तो आप लोगों को अगर पता हो तो कोई भी जो दुनिया में कलर है वो ये इन तीनों के एक मिक्सचर से, एक पर्टिकुलर रेशियो में मिक्स करने से वो स्पेसिफिक कलर हमें प्राप्त हो जाता है। तो अगर हम let's say यहाँ पे रेड को सिलेक्ट करके ग्राफ को ऊपर करते हैं तो आप सब देख सकते हैं यहाँ पे जो रेड कलर है वो यहाँ पे बढ़ रहा है काफ़ी। अगर हम ग्राफ को नीचे करेंगे तो रेड कलर पूरा गायब हो चुका है इमेज में से। जो यहाँ पे बैक लाइट थी आप सब देख सकते हैं, वो बैक लाइट भी ब्लैक कलर की हो गई है। कार की ब्लैक लाइट आप लोग देखिए।
तो ये एक्चुअली रेड को गायब कर देता है और यहाँ से रेड को इंक्रीज़ भी कर देता है। तो यहाँ पे आप इस स्पेसिफिक कलर को अगर बढ़ाना चाहते हो तो उसके लिए काफ़ी अच्छा फीचर है। Let's say मैं ग्रीन को बढ़ाना चाहता हूँ तो मैं ग्रीन पे क्लिक करता हूँ और ग्राफ को ऊपर करता हूँ, तो मैं ग्रीन बढ़ा सकता हूँ यहाँ से। और अगर मैं यहाँ पे एस करो बनाऊँ, इस तरीके से एस करो, तो किसी भी इमेज में मैं कॉन्ट्रास्ट ऐड कर सकता हूँ। ये एक रूल है ग्राफ का। अगर मैं किसी भी ग्राफ में एस करो बना दूँ तो इसका मतलब कि उस पर्टिकुलर इमेज में कॉन्ट्रास्ट ऐड हो चुका है। तो ये टूल भी हमने एक्सप्लोर कर लिया। यहाँ पे एक और ऑप्शन है, यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स दिए हुए हैं। प्रीसेट मैंने आपको बताया है क्या होता है। अभी हम चलते हैं वाइट बैलेंस पे। वाइट बैलेंस क्या होता है, यहाँ पे हम क्लिक करते हैं वाइट बैलेंस। यहाँ पे एक कलर पिकर देख रहे होंगे इस तरीके का, उस पर हम क्लिक करते हैं तो हम एकदम जो वाइट एरिया है वहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो ये क्या करेगा कि जो वाइट के अकॉर्डिंगली इमेज का कलर होना चाहिए उसके अकॉर्डिंगली ऑटो करेक्ट कर देगा होल इमेज को। तो जैसे हम यहाँ पे वाइट पे क्लिक करके यहाँ पे मैंने क्लिक किया तो आप देख सकते हैं इतना चेंजेस आ गए। थोड़ा ब्लू था, अभी थोड़ा सा ये आ, क्या कहते हैं येलोइश हो चुका है इमेज, ये कलर ग्रेड हो चुका है। इसके बाद आ, चलते हैं क्रॉप टूल पे। क्रॉप टूल के अंदर बहुत ढेर सारे फीचर्स हैं, जैसे कि स्क्वायर क्रॉप टूल एंड यहाँ पे कई सारे प्रीसेट्स दिए हुए हैं। प्रीसेट्स यानी कि फ्रेम दिए हुए हैं। तो यहाँ से आप थोड़ा सा देख सकते हैं कि क्या कैसे है। क्रॉप टूल यहाँ पे काफ़ी सिंपल है, तो इसे आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। इसमें कुछ वैसा है नहीं खास बताने लायक। अब हम चलते हैं रोटेट टूल पे। यहाँ पे मैंने रोटेट पे क्लिक किया, इससे यहाँ से हम रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से नाइन्टी डिग्री, वन एटी डिग्री कुछ भी। यहाँ पे इमेज को फ्लिप भी कर सकते हैं। ये कार इस साइड आ चुकी है, अभी इस साइड थी लेफ्ट साइड, यहाँ पे मैंने राइट साइड कर दिया। ये फ्लिप जो फीचर है ये ज़्यादातर तब यूज होता है जैसे किसी भी टी शर्ट वगैरह में कुछ भी लेट से टेक्स्ट लिखा हुआ है और हमने उसका इमेज क्लिक किया और उसमें इमेज क्या होता है, इमेज मिररिंग के वजह से वो टेक्स्ट उल्टा जाता है तो वो हम पढ़ नहीं पाते। तो यहाँ से हम फ्लिप करके उस इमेज को या फिर उस टेक्स्ट को जो टी शर्ट पे या फिर किसी भी वॉल वगैरह पे उसे हम इजीली रीड कर सकते हैं। तो ये फीचर भी हो गया। अब हम चलते हैं पर्सपेक्टिव फीचर के पास। तो जो पर्सपेक्टिव फीचर है वो मेनली यूज़ होता है किसी भी इमेज को एक स्पेसिफिक व्यू देने के लिए। Let's say कि जैसे ये इमेज है यहाँ पे और इसका मैं पर्सपेक्टिव चेंज करना चाहता हूँ। यहाँ पे मैं ये जो कार है इसे मैं बड़ा दिखाना चाहता हूँ और इस इस साइड जो ये ग्रीनरी है इधर इसे मैं छोटा दिखाना चाहता हूँ। तो मैं ये क्या करूँगा, इधर मैं जूम करूँगा इस तरीके से। आप सब देख सकते हैं इधर मैं जूम करूँगा तो आप सब देख सकते हैं क्लियरली क्या हो रहा है, कि कार यहाँ से ये बड़ी हो चुकी है और ये जो इधर का ये एरिया है ये छोटा हो गया है और ये ऊपर जो यहाँ में ब्लैक ब्लैक ये बार आ रहे हैं कॉर्नर्स में, ये इस ऐप के ए आई फीचर ने ऑटोमेटिकली फिल कर दिया है। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है जो आप सभी यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे भी दो फीचर्स और हैं, एक है वाइट फीचर, इसके ए आई फीचर ने यहाँ पे ऑटोमेटिकली फिल कर दिया था, तो अभी फिल नहीं कर रहा है। यहाँ पे ये जस्ट वाइट कलर का इमेज टाइप कुछ ऐड कर दिया, तो जो कि काफ़ी सही नहीं लग रहा था। यहाँ पे हम ये स्मार्ट ही रहने देते हैं। और यहाँ पे एक फ़ीचर है ये ऑटो करेक्ट का, तो ये ये भी ए आई फीचर ही है, ये अपने आप इमेज को करेक्ट कर देता है अगर कहीं पे मिस्टेक हो गई है तो। तो ये पर्सपेक्टिव फीचर है। यहाँ पे पर्सपेक्टिव फीचर में ये मैंने टिंट का यूज किया था, इसके अंदर भी तीन फीचर्स हैं, एक और जो और है उसका नाम है फ्री। तो ये जो फ्री फीचर है इसकी खासियत ये है कि इसमें फोर एंकर्स पॉइंट मिलते हैं, जहाँ से आप इमेज को किसी भी प्रकार से इस तरीके से पर्सपेक्टिव बना सकते हैं, जो कि काफ़ी एक कह कह सकते हैं प्यारा फीचर है। तो यहाँ पे एक इसका जो फीचर है ए आई का ऑटोमेटिकली you fill कर दे रहा है, वो भी कहना चाहिए काफ़ी अच्छा एडवांस हो चुका है। पर्सपेक्टिव में एक स्केल फीचर है, तब स्केल कर सकते हैं किसी भी वे में इस तरीके से। अगर आप चाहें एक तरफ का स्केल करना तो वहाँ से वहाँ पे भी स्केल कर सकते हैं इस तरीके से। रोटेट फीचर है, यहाँ से आप रोटेट कर सकते हैं, ऑटोमेटिकली फिल कर देगा जो भी पॉइंट्स बच रहे होंगे ब्लैक कलर के। तो ये काफ़ी अच्छी फीचर्स है। हालांकि थोड़ा सा यहाँ पे मिस्टेक्स भी देखने को मिल रही हैं, बट उतना ऑप्टिमाइज नहीं है। हालांकि आने वाले दिनों में काफ़ी ज़्यादा ऑप्टिमाइज हो जाएगा। अभी हम चलते हैं अपने नेक्स्ट फीचर पे, जो कि है एक्सपेंड फीचर। ये काफ़ी अच्छा फीचर है, मुझे काफ़ी अच्छा लगता है। आ, ये फीचर मेनली इसलिए यूज़ किया जाता है अगर हम किसी भी इमेज के साइज या फिर जो एक्सपेक्ट रेशियो है, जैसे कि यूट्यूब का होता है सिक्सटीन पॉइंट नाइन, इंस्टाग्राम का वन बाई वन, तो मतलब ये जो रेशियो है हाइट इनटू विड्थ का, तो ये जो रेशियो है हाइट इनटू विड्थ का, इसे ही हम एस्पेक्ट रेशियो कहते हैं। मान लीजिए मेरा कोई फ़ोटो वर्टिकल है और मैं उसका let's say मैं डी पी यूज़ करना चाहता हूँ व्हाट्सएप पे, तो मैं उसे यूज नहीं कर सकता क्योंकि उसका अगर वो वर्टिकल है तो उसका aspect ratio one by one नहीं होगा। तो मैं उसे वन बाई वन बनाने के लिए उसी के क्रॉप करना पड़ेगा, लेकिन इसमें एक फ़ीचर है काफ़ी अच्छा जो कि मैं आपको दिखाऊंगा। तो मैं एक्सपेंड अगर जैसे इस इमेज को करना चाहूँ, इससे और ज़्यादा मैं इसे वाइड बनाना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे ये इस तरीके से ऐसे स्ट्रेच करूँगा तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे देखिए फिल कर दिया। हालांकि ज़्यादा अगर हम मोटा स्पेस छोड़ेंगे तो वो उतनी अच्छी तरीके से फिल नहीं कर पाता, बट अगर हम थोड़ा बहुत फिल करना चाहेंगे तो वो काफ़ी अच्छी तरीके से काम करता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, और भी इसके अंदर फीचर है। अगर हम ऐसे एक्सपेंड करना चाहें वाइट में तो यहाँ पे इस तरीके से भी हम एक्सपेंड कर सकते हैं, तो ब्लैक में भी एक्सपेंड कर सकते हैं, या फिर स्मार्ट जो फीचर है वो इस तरीके से देखिए ऑटोमेटिकली फिल कर दे रहा है। हालांकि ये फीचर उतना अच्छी तरीके से काम नहीं करता, बट अगर हम थोड़ा सा ही एक्सपेंड करें तो उस चीज़ के लिए काफ़ी अच्छे से काम करता है। जैसे ये देखिए यहाँ पे हल्का सा अगर मैं एक्सपेंड करूँ तो ये काम कर जाता है, लेकिन मैं भी बहुत ज़्यादा कर दे रहा हूँ तो उतना अच्छी तरीके से ये काम नहीं कर पा रहा है। तो हम चलते हैं अपने अगले फीचर पे। इसको मैं यहाँ से कट कर देता हूँ। तो जैसा कि देख सकते हैं आप लोग, मैंने एक दूसरा इमेज इंटरनेट से डाउनलोड कर लिया है यहाँ पे, और मैं अभी इसे एडिट करूँगा। यहाँ पे देख सकते हैं, I guess ये रितेश देशमुख की वाइफ हैं, इनका नाम बताइएगा आप लोग कमेंट्स में, मुझे नहीं पता। तो अभी हम चलते हैं इसे एडिट करने के लिए। यहाँ पे मैं सेलेक्टिव फीचर, जो कि कह सकते हैं Snapseed का मोस्ट इम्पॉर्टेंट या फिर मोस्ट यूज्ड टूल जिसके लिए यूज किया जाता है वो है, तो मैं इसे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे मैंने सेलेक्टिव टूल को सेलेक्ट कर लिया है इस तरीके से। अब मैं क्या करूँगा, अगर इसी इमेज पे कहीं पे भी टैप करूँगा, इस इमेज पे कहीं पे भी टैप करूँगा, लेट से अगर मुझे डार्क सर्कल्स है, ठीक है, तो मैं उस डार्क सर्कल्स को हटाना चाहता हूँ। यहाँ पे इस तरीके से यहाँ पे डार्क सर्कल्स है, अगर मैं इस डार्क सर्कल्स को हटाना चाहूँ तो मैं इस तरीके से ऊपर अगर करूँगा हाथ यानी कि फिंगर्स को, यहाँ पे कई सारे ऑप्शंस आ रहे हैं। तो जो पहला ऑप्शन है ब्राइटनेस, अगर मैं उसे इंक्रीज़ करूँगा तो इस तरीके से आप लोग देख सकते हैं कि जो डार्क सर्कल्स है वो गायब हो चुके हैं कम्प्लीटली। और इस तरीके से मैं यहाँ पे अगर राइट ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे मैं बैक जाता हूँ तो आप देख सकते हैं एक आँख थोड़ा सा ब्लैक और दूसरी आँख और ठीक दिख रही है। तो इस तरीके से आप इस फीचर को यूज़ कर सकते हैं अगर आप किसी भी चीज़ को डार्क बनाना चाहें या फिर किसी भी पर्टिकुलर प्लेस पे आप कॉन्ट्रास्ट ऐड करना चाहें। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, अगर यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे देख दिखा सकता हूँ आपको, यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट का भी फीचर है, तो कॉन्ट्रास्ट बढ़ा सकते हैं आप, स्ट्रक्चर यानी कि आप शार्पनेस बढ़ा सकते हैं।
हम ब्राइटनेस तो बढ़ा ही सकते हैं, वो तो आपको आइडिया है ही। तो इस तरीके से आप इस सेलेक्टिव फीचर का यूज कर सकते हैं। जस्ट आपको इसको एक बार क्लिक करना है और आपको जहाँ पे भी ब्राइट करना है, let's say आई को ब्राइट करना है, तो इस तरीके से सेलेक्ट करके आई को आप यहाँ पे ब्राइटनेस इंक्रीज़ कर देंगे। तो आप देख सकते हैं ये वाली आई भी ब्राइट हो चुकी है। हालांकि ये काफ़ी अननेचुरल लग रहा है, बट आप अपने हिसाब से ट्वीक कर सकते हैं इन सारी चीज़ों को। तो आप लोग लीफ देख रहे होंगे। अगर हम चाहें कि ये जो यहाँ पे डार्क पार्ट है ये वाला, इसे हम थोड़ा सा ब्राइट करना चाहें तो यहाँ हम क्या करेंगे, सिंपली यहाँ पे इसे क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पे एक बी लिख के आ गया आइकन, तो यहाँ से हम ब्राइटनेस बढ़ा सकते हैं। अगर मैं सी पे से ऊपर कर दूँ तो कॉन्ट्रास्ट भी हम बढ़ा सकते हैं और सेचुरेशन और स्ट्रक्चर भी बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले हम ब्राइटनेस देखते हैं। तो मैंने यहाँ पे ब्राइटनेस पे लाके क्लिक कर दिया और यहाँ पे मैं इंक्रीज़ करूँगा ब्राइटनेस। तो देख सकते हैं उस उस जगह का जहाँ तक ये कवर कर रहा है एरिया, जहाँ जहाँ तक रेड दिख रहा है वो सारा एरिया ये कवर कर रहा है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये फीचर काफ़ी अच्छी तरीके से काम कर रहा है। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगले फीचर की ओर, जो है ब्रश टूल। हम ब्रश पे क्लिक करते हैं। तो ये ब्रश टूल क्या काम करता है कि जैसे किसी भी इमेज को, मान लीजिए कोई फेस है, हम एक फेस ले लेते हैं यहाँ से, रितेश देशमुख को आप लोग जानते होंगे, ये उनकी वाइफ है। मैंने भी गूगल से डाउनलोड किया है। तो मैं क्या करता हूँ कि यहाँ पे ब्रश टूल लेता हूँ और लेट से मैं चाहता हूँ कि इस इमेज में मैं यहाँ पे आईज़ के ऊपर जो डार्क पार्ट है उसमें थोड़ा सा ब्राइट करना चाहूँ, तो इस तरीके से मैं करूँगा। देख सकते हैं आप लोग ब्राइट हो रहा है। यहाँ पे मैं ये मैंने यहाँ पे टेन पे सेट किया हुआ है। अगर मैं इस डाउन एरो को प्रेस करूँगा तो डाउन हो जाएगा। यहाँ पे माइनस फाइव करके अगर मैं करूँगा तो डार्क हो जाएगा। अगर मैं यहाँ पे जो इरेजर पे करके करूँगा तो ये इरेज हो जाएगा सारा, मतलब ना तो ब्राइट रहेगा ना तो डार्क रहेगा, जैसे पहले था वैसे ही हो जाएगा। तो ये ब्रश टूल का एक फ़ीचर था। यहाँ से मैं टेम्परेचर भी बढ़ा सकता हूँ किसी भी स्पेसिफिक प्लेस का। जैसे यहाँ पे देखिए चेहरे पे मैं टेम्परेचर बढ़ा सक दे रहा हूँ, यहाँ पे मैं टेम्परेचर घटा भी सकता हूँ। तो ऐसे ही कई सारे फीचर्स दिए हुए हैं यहाँ पे, देख सकते हैं आप लोग। तो मैं इसे भी यूज कर सकता हूँ। कई सारे फीचर्स हैं, जैसे सैचुरेशन मैं बढ़ाना चाहूँ किसी भी जगह का तो सैचुरेशन भी बढ़ा सकता हूँ। यहाँ से मैं देख सकता हूँ कहाँ कहाँ पे ब्रश चला है। तो ये भी काफ़ी अच्छा फीचर है। तो यहाँ पे ब्रश टूल ख़त्म हो चुका। तो हीलिंग टूल, अभी हम बात करते हैं हीलिंग टूल की। तो ये मेनली यूज होता है जैसे किसी भी चेहरे पे या फिर किसी भी जगह कोई स्पॉट है, जैसे मान लीजिए ये इनका बिंदी है और मैं इसे हटाना चाहूँ तो बस मैं जस्ट क्लिक करूँगा, यहाँ पे देख सकते हैं बिंदी हट चुकी है।
यहाँ पे मैं जस्ट क्लिक करता हूँ और वहाँ से बिंदी गायब हो चुकी है। मैं अगर जूम आउट करता हूँ तो आप लोग देख सकते हैं थोड़ा सा अननेचुरल लग रहा है, लेकिन मैं फिर से यहाँ पे करता हूँ, देख सकते हैं वहाँ से बिंदी गायब हो चुकी है। इस इमेज की क्वालिटी क्वालिटी थोड़ी सी अच्छी नहीं है, तो इसलिए उतना अच्छा रिजल्ट नहीं आ पा रहा है। नहीं तो अगर आप फ़ोन से उसे खींचेंगे तो उसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी रहती है। ये मैंने गूगल से डाउनलोड किया इसलिए इसकी क्वालिटी उतनी अच्छी नहीं है, तो ठीक है। मैं फिर अगले टूल्स की ओर बढ़ता हूँ। यहाँ पे एच डी आर, तो ये उतना ख़ास है नहीं। ये बेसिकली इस किसी भी इमेज का जो डायनेमिक रेंज है उसे बढ़ाने के लिए यूज़ किया जाता है। डायनेमिक रेंज यानी कि जो डार्क पार्ट है उसे ब्राइट कर देता है और जो ब्राइट पार्ट है उसे ये डार्क मतलब कि उसे थोड़ा सा कम ब्राइट कर देता है। तो इसे ही कहते हैं H D R, high dynamic range, H D R. और इसमें कोई ऐसा फीचर है नहीं। यहाँ पे स्ट्रॉन्ग का फीचर दिया हुआ है, यानी बहुत स्ट्रॉन्ग एच डी आर लग जाएगा, जो कि अननेचुरल लगता है, उसका कोई काम है नहीं। तो अब हम बढ़ते हैं अपने अगली ऑप्शन की, जो है ग्लैमर ग्लो। ये क्या करता है, किसी भी इमेज में बहुत ज़्यादा ग्लो ऐड कर देता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कई सारे ऑप्शन हैं। अगर आप थोड़ा सा वार्म टोन में चाहें तो वहाँ पे वार्म टोन में ग्लो ऐड करेगा, नहीं तो आप विंटर टोन या फिर कूल टोन में चाहें तो वहाँ पे भी ये ऐड कर देगा। तो इस तरीके से आप आपसे ये सैचुरेशन है, सैचुरेशन भी यहाँ पे इसे ऐड कर दिया, तो आप सब देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरीके से ये काम कर रहा है। तो जो अगला फीचर है वो यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट, टोनल कॉन्ट्रास्ट, यानी कि जो किसी भी इमेज का जो टोन है उसमें अगर मैं कॉन्ट्रास्ट ऐड करना चाहूँ तो कॉन्ट्रास्ट जो है वो एच डी आर का उल्टा होता है। एच डी आर मैंने क्या बताया था, जो भी शैडो एरिया है उसे ब्राइट कर देता है, लेकिन कॉन्ट्रास्ट में क्या करता है, जो शैडो एरिया है उसे और ज़्यादा डार्क कर देता है और जो ब्राइट एरिया है उसे और ज़्यादा ब्राइट कर देता है। तो जो ब्राइट एरिया को और ब्राइट कर देगा, जो शैडो है उसे और डार्क कर देगा, तो उसे ही कॉन्ट्रास्ट बोलते हैं। तो ये भी यूजलेस फीचर ही है, इसका कुछ खास काम है नहीं। यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे एक ड्रामा करके फीचर दिया हुआ है, ये कुछ प्रीसेट्स हैं ढेर सारे, तो इसे अभी इसे भी आप यूज कर सकते हैं। और अभी हम नीचे बढ़ते हैं तो ये है विंटेज। विंटेज यानी कि अगर हम किसी भी इमेज को तीस चालीस साल पुराना ऐसा दिखाना चाहें तो यहाँ पे फ़िल्टर उस चीज़ का यूज करके कर सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने अगले फीचर्स की ओर। जो अगला फीचर है वो है ग्रेनी फिल्म, यानी कि हम किसी भी इमेज में ग्रेन ऐड कर सकते हैं। तो ये ये इसकी वजह से काफ़ी इमेज में ओल्ड लुक आ जाता है। यहाँ पे दो ऑप्शन है, एक स्टाइल स्ट्रेंथ का है और एक है ग्रेन का, तो आप इसे एक्सप्लोर कर सकते हैं। अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की ओर, जो है रेट्रॉक्स लक्स। तो बेसिकली ये भी वही विंटेज लुक टाइप का फिल्टर है। तो एक ग्रंज ऑप्शन आ गया, ये भी आप सब देख सकते हैं एक प्रकार का फिल्टर ही है, बस इसमें एक ऊपर से कुछ ऐड हो गया है ब्लैक कलर का सर्कुलर में मास्क टाइप।
और यहाँ पे देख सकते हैं ओवरले है कई सारे, मतलब ओवरले यानी कि ऊपर से कोई इमेज रहेगी जो कि ट्रांसपेरेंट रहेगी, तो ये उसे हम ओवरले बोल देते हैं। तो वो चीज़ भी है, उतना कुछ खास है नहीं। तो ये हम अभी ब्लैक एंड वाइट की ओर बढ़ते हैं। तो ब्लैक एंड वाइट अगर आप इमेज को बनाना चाहें तो उसमें भी उसमें कई सारे ऑप्शंस दिए हैं। तो अभी हम बढ़ते हैं नॉयर की ओर। तो नॉयर में भी वही ब्लैक एंड वाइट करके ऑप्शन है। इसमें ब्लैक एंड वाइट का बहुत ढेर सारा ऑप्शंस दिया है, तो आप इसे एक्सप्लोर करेंगे तो आप पाएंगे कि इसमें बहुत ढेर सारे ऑप्शंस हैं। तो अभी हम बढ़ते हैं पोर्ट्रेट की ओर। पोर्ट्रेट भी वही ढेर सारे फिल्टर्स को लेकर हैं, यहाँ पे देख सकते हैं आप, वही ब्लैक एंड वाइट फिल्टर्स हैं ढेर सारे, और वही कॉन्ट्रास्ट और आई क्लैरिटी वगैरह दी गई हुई। अगर आपका इमेज सही है तो उस, उसमें जो आई रहेगी उसकी आँख वो काफ़ी ज़्यादा क्लियर हो जाएगी। और यहाँ पे आई क्लैरिटी की बात करें तो मैं आई क्लैरिटी क्लिक करके यहाँ पे मैं आई क्लैरिटी कर रहा हूँ, तो आपको ऐसे पता चलेगा। यहाँ पे आँख पे अगर आप लोग ध्यान देंगे तो देख सकते हैं आई बहुत ज़्यादा क्लीन हो जा रही है इस फीचर्स की वजह से। और यहाँ पे हेड का जो पोजीशन है वो भी मैं यहाँ से चेंज कर सकता हूँ, आप सब देख सकते हैं इस तरीके से। वो उधर देख रहा, उधर मतलब सब्जेक्ट देखने लगा, फिर इधर पूरा थ्री डी वे में मैं यहाँ पे चेंज कर सकता हूँ, वो भी काफ़ी अच्छा फीचर है। और एक यहाँ पे फीचर है लेंस ब्लर का, हम मैं यहाँ पे थोड़ा सा ब्लर ऐड कर सकता हूँ। Let's say अगर बैकग्राउंड ब्लर नहीं है तो इस तरीके से मैं ब्लर ऐड कर सकता हूँ। मैं ट्रांजिशन को बड़ा करके और ब्लर को और ज़्यादा बढ़ा सकता हूँ, जिससे कि इमेज काफ़ी सही लुक देगा। यहाँ पे देख सकते हैं, अगर हम केवल चेहरे को ही फोकस में करना चाहें तो इस तरीके से कर सकते हैं। तो अगर हम चाहें किसी भी इमेज का जो बॉर्डर बॉर्डर है, आउटलाइन, उसको हम थोड़ा ब्राइट करना चाहें फिर डार्क करना चाहें इस तरीके से, तो हम डार्क या फिर ब्राइट कर सकते हैं, जो कि एक काफ़ी सिनेमैटिक लुक किसी भी इमेज को देता है। लेकिन अगर आप उसे एक सही मात्रा में और सही जगह यूज करेंगे तभी होगा। अगर आप हर जगह ऐसे ही यूज करेंगे तो फिर प्रॉब्लम आ सकती है। तो आप अपने हिसाब से यूज करेंगे तो काफ़ी अच्छा आपको रिजल्ट्स मिलेंगे। अब हम बात करते हैं डबल एक्सपोजर पे। यहाँ पे आप सब देख सकते हैं जो डबल एक्सपोजर है, मैं क्लिक करके आपको दिखाता हूँ। तो इसका फीचर बेसिकली ये है कि अगर हम किसी भी अलग इमेज को सेलेक्ट करें, जैसे कि मैंने यहाँ पे इस इमेज को सेलेक्ट किया है, तो हम यहाँ पे दो दो इमेज को एक इमेज के ऊपर ओवरले की तरह यूज कर सकते हैं इस तरीके से। अपने आप लोगों ने फिल्मों में ऐसा सीन में भी देखा होगा। तो ये फीचर भी काफ़ी अच्छा है डबल एक्सपोजर का। यहाँ पे मैं टेक्स्ट ऐड कर सकता हूँ कुछ भी, डबल टैप करके यहाँ पे मैं यहाँ पे अपना नाम लिख दे रहा हूँ, A D A R S H subscribe. मैं टेक्स्ट चेंज कर सकता हूँ। एक्चुअली टेक्स्ट चेंज करने के लिए एक चीज़ चाहिए कि मोबाइल फ़ोन जो है वो वर्टिकल होना चाहिए, लेकिन अगर मैं वर्टिकल करूँगा तो फिर वो बहुत छोटा हो जाएगा, आप लोगों को दिख आप लोगों को दिखेगा नहीं। तो यहाँ से आप सिंपली टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे फ्रेम का भी ऑप्शन है, यानी कि अगर हम इमेज में फ्रेम ऐड करना चाहें किसी भी प्रकार का, अच्छे अच्छे जैसे थोड़े से इस प्रकार से, या फिर थोड़े से पुराने फ्रेम हम ऐड करना चाहें तो वो भी हम ऐड कर सकते हैं यहाँ से।
तो इसके अंदर बहुत ढेर सारे फ्रेम्स दिए हुए हैं, आप लोग ऐड कर सकते हैं। तो कई सारे फीचर्स हैं, आप लोग एक्सप्लोर करेंगे तो हो जाएगा। हालांकि मैंने सारे फीचर्स को काफ़ी डिटेल में बताया है, सार, सारे फीचर्स का मैंने यूजेस भी बताया है आपको, कैसे आप इसे यूज कर सकते हैं और कहाँ कहाँ कौन से फीचर यूज होंगे। एंड अभी हम बात कर लेते हैं कि इमेज को एक्सपोर्ट कैसे करना है। तो यहाँ पे मैं एक्सपोर्ट का जो आइकन दिख रहा है इस पर मैं क्लिक करूँगा, यहाँ पे मैं सेव पे क्लिक करूँगा और काफ़ी सिंपली तरीके से मेरा सेव हो चुका है। और मैं यहाँ से देख सकता हूँ, देख लीजिए यहाँ पे हमारा फ़ोटो एडिट हो चुका है, काफ़ी सिनेमैटिक लुक आ रहा है, आप लोग देख सकते हैं।
ओके, तो दोस्तों ये था Snapseed का लेक्चर, कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताएं। और भी मैंने कई सारे वीडियो एडिटिंग ऐप्स हैं या फिर जो सॉफ्टवेयर हैं फ़ोटोशॉप वगैरह, उन पर भी मैं वीडियो ला रहा हूँ, तो आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और मैंने प्रीमियर प्रो का लेक्चर जो है वो सीरीज ऑलरेडी डालना शुरू कर दिया, तो आप जाके वो भी देख सकते हैं, चेकआउट कर सकते हैं, आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। और आप मेरे सोशल मीडिया हैंडल Discord और Linkedin को भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे मैं कई सारी चीज़ें शेयर करता रहता हूँ, जैसे कि किसी ऐप का जो मोड ए पी के वर्जन आता है तो भी मैं उसका लिंक वहाँ पे प्रोवाइड कर देता हूँ आपको, वहाँ से आके आप डाउनलोड कर सकते हैं। मेरा जो Discord सर्वर है उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगा। डेफिनेटली आप वहाँ पर जाके उन ऐप्स को डाउनलोड कर सकते हैं और एंजॉय कर सकते हैं। आप Linkedin पे भी मुझे फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पे आप मुझे मैसेज कर सकते हैं कोई भी अगर आपके डाउट हो, या फिर आप कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पे आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और यार इसी के साथ वीडियो को एंड करते हैं, मिलते हैं और किसी धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।